कला और संस्कृति के माध्यम से दो देशों के रिष्टों को मजबूत बनाने के लिए एक नई पहल की गई नौईडस तेत्मारवा सुडियो में तीन दिवसीय ग्यार में ग्लोबल फेस्टिवल ऑफ जर्नलिजम कारेकरम का शांदार आयोजन किया गया जिसमें दूसरे दिन के तीसरे सत्र में इंडो अफ्रिका फिल्म और कल्चरल फोरम के माध्यम से दोनों देशों के बीच के संब बंद को दिखाया गया दीप प्रजलन और गनेश बंदना के साथ कारेकरम की शिरुवात की गई कारेकरम में मीडिया टीवी और फिल्म जगत से जुड़े देश विदेश से अथितिगंड ने अपनी उपस्तिति दर्च कराई इस कारेकरम में ICMEI के संस्थापक डॉक्टर कुल्दीप सिंग शेखावत अध्यक्ष एम ए टीवी यूके जांबिया योगेश मित्तल डॉक्टर रजे कुमार फेस्टिबल डाइरेक्टर मौजूद रहें कारेकरम में उपस्तित अथितिगंड को भगवत गीता भेट कर उनका स्वागत किया गया ICMEI के संस्थाफक डॉक्टर संदीप मारवा ने कारेकरम में उपस्तित सभी लोगों का शुक्रिया आदा किया और कहा भारत और अफ्रिका के बीच अनुक्रियाओं का एक दीर्ग और सम्रद इतिहास रहा है सब्यता संबंदी और एतिहासिक संबंदों को ध्यान में रखना चाहिए क्योंकि संबंदों को और आगे ले जाने के लिए विश्वास और आत्मविश्वास जरूरी है बॉब ब्लाक मैन संसत सदसे यूके ने कहा भारत और अफ्रिका के बीच सहभागिता हे तू मजबूत पारंपरिक और एतिहासिक आधार है और दोनों के बीच इंडो अफ्रिका फिल्म और कल्चरल फोरम के माध्यम से और मजबूत रिश्टे होंगे कि एम क眉म ज बहुंप और और ह्वासियम और गージ ψनों के ब означाओ भल्तै बहुंप आना को बज नूबूत जरने थे जरे बीच उब धन. झाल सक्क्षाख रहा है तो एक यह स्ट्टन क्या डिया सार्वा तरूस्ट प्रश्ट किरेश्ट सुषने प्रशन के सावाने के आपको यह कि अज़ प्रदित है थाउन्ट वास। देए था इन्हांटा लाग है श्रड लेंगा। यहुट लगोड यह त्ना इस तार्व प्ल कमिना हां भोड़ दो प्रिवी और साथरोफ प्रियान यक यक अजितर टर जिंड पर लवे ब्यॉटीजब टो इसे लिए लुट अच्वावट अच्वावट चैया धू But today we are very happy because we have handed over the partnership to respected Bob Blackman and Mr. Kuldeep Shikawad. The idea is to gain more confidence, the idea is to have blessings from some very important people from UK and also we are looking for appreciation from important people from UK. We have done enough in between India and UK. कारेक्रम में विदेश से आए कुछ लोगों को भारत में पढ़ने और काम करने आए हैं. उन्होंने अपना अनुभव साजा किया, जिसमें उन्होंने भारत की खुबसूरती, यहां का रहन सहन, खाने और बहुत कुछ अनुभव साजा किया. कारेक्रम में मुजिकल पर्फॉर्मेंस बाई इंटरनाशनल आर्टिस्ट फ्रॉम अफ्रिका ने अपने गानों से स्टूडेंस को डांस करने के लिए मजबूर कर दिया. कारेक्रम में आये सभी अतिति गण को डॉक्टर संदीत मारवाद्वारा मोमेंटो दे कर सम्मानित किया गया. कारेक्रम के अंत में उपस्तित सभी अतिति गण और स्टूडेंस का धन्यवाद ग्यापन किया गया. तो साउथ अफरीका, युगांडा, घाना और बहुत सारे मुलक जिनको हमने आज अपने साथ जोड़ा है. और कुल मिलाके 54 मुलक हैं और करीब 26 से भी ज़्यादा मुलकों के साथ हमारा अधान पदान जो है वो बना हुआ है. और आज अफरीका डे का मतलब ही यही था कि हम लोग देश को और दुनिया को यह बताना चाहते हैं कि हिंदोस्तान का जो रिष्टा है वो अफरीका की तकिरिवां सभी मुलकों के साथ बहुत खुमसूरत है, बेतरीन है और आने वाले दिनों में इससे भी बेतर हो सकता है. और जो यहाँ पर इंडिया में बहुत सारे अफरीकान स्टूडेंट्स हैं जो अलग अलग मुलकों से यहाँ पढ़ने के लिए आए हुए हैं, वो आज सब समलित हुए और उन्होंने आज म्यूजिक, डांस, ड्रामा इन सारी चीजों को एक साथ जोड़ा है आज के इस ज आज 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 समारों मना रहे हैं, वो ही इस बात का बहुत बड़ा प्रमान है कि कितनी सफलता इस इस इस्टिटूट ने कमाई है और कितने सारे लोगों को यहाँ से रोजगार मिला, ट्रेनिंग मिली, प्रदी भाएं बहार आई और इतने सारे टीवी चैनल में आप लोग काम कर रहे हैं, फिल्म अडिस्टी में काम कर रहे हैं यहाँ के लोगों तो बड़ी खुशी है और ऐसा बहुत कम रेर होता है कि एक आदमी एक मिशन लेके चलता है और उस मिशन को इस तरह से पूरा करता है को बहुत कर प्रहे है और में हम एक इस अपयों आप अवरा प्राप प्रहे लुटा प्सक्राप अपर्प्राप पहल। तो श्रच प्रहे है और सम्मेर्ट कर रहें with you guys and learn from this festival okay and i really liked it i mean it was really dope i mean it's been this is the second day right yeah and it's been great you know we had fun we just finished you can see how crazy it was over there okay so tomorrow is the last day you guys shouldn't miss it yeah evening program was so vibrating and so wonderful and the best part was that it was uh celebrated as the africa day since i represent the country in africa so it was a very precious day for me to be here today and more so all the african students who are here who came and spoke they spoke very well about the you know situation in which they are working here and they are studying here they are very happy to be here and the reception they get everywhere they go it is wonderful through my ears that all the students who are here are very happy